गुजराद सरकार मदर्सों का सर्वे करवा रही है। बताया जाता है कि सरकार ये देखना चारी है कि जो बच्चे मदर्से में पढ़ाई कर रहे हैं उन्हें स्कूल में भी भेजा जा रहा है या फिर नहीं। सूरत के सर्वे के नतीजे चौकाने वाले सामें आए। गुजराद सरकार ने मदर्सों में पढ़ने वाले साथ हजार बच्चों को स्कूली शिक्षा देने का फैसला किया है। दरसल राश्रेबाल अधिकार सरनक्षन आयोग ने देश के सभी राज्यों से पूछा था कि गैर हिंदू बच्चे कैसे पढ़ाई हासल करे हैं। गुजराद सरकार के शिक्षा विभाग ने आयोग को बताया है राज्यों में मदर्सा बोट जैसी कोई चीज नहीं है। शिक्षा के अधिकार के तहट बच्चों को उससे वंचित नहीं रखा जा सकता। जो मूल शिक्षा प्राप्त होनी चाहिए यह शिक्षा प्राप्त नहीं की है। आने तरीके से फीज बढ़ाने के अलावा NCRT की नकली किताबे और मोनोपली वाली यूनिफॉर्म का गोरग धंदा चल रहा था। प्रशासन ने 11 स्कूलों पर सकत कारवाई की है, कई बुक पब्लिशन कमपनी और बड़े-बड़े अधिकारी भी जाज के दाएरे में हैं। स्कूलों ने 50 परतीशत से ज्यादा फीज बढ़ाउतरी की, 21,000 चात्रों से 81,30,000 रुपे अवे तरीके से वसूल किये गए, यहां तक की ऑड़िट रिपोर्ट से छेड़ चाड़ की गई, नौथानों में 11 एफायर में 80 लोगों को आरोपी बनाया गया, जोने 20 लोगों क को गिरफतार किया गया, राजधानी दिल्ली समेत उतर भारत के कई राज्यों का पारा 50 डिगरी को भी क्रोस कर रहा है, इकल राजधानी का तापमान 49 डिगरी सेलसियस दर्च किया गया, जो कि 100 साल के रिकॉर्ट को तूड़ गया, ठंडे पहाडी राज भी इस वक्त अप रही है, दरसल 25 माई के बाद से तापमान लगातार बढ़ रहा है, उत्तर और मध्य भारत भीशण कर्मी की चपेट में है, कल राजधान के चुरू के साथ ही बाढ़ मेर और फलोदी में तापमान 50 से नीचे नहीं आ रहा, जो सामाने से करीब 8 डिगरी सेलसिस ज्यादा है मौसम विभाग के मताबिक राजस्थान में अगले दो से तीन दिनों में सिवेर हीट वेव से रहत मिलेगी रेड एलर्ट ज्वारी किया था, यानि आज भी राहत की उमीद नहीं है, मौसम विभाग ने दो दिनों बाद राहत की संभाव न जताई है, हफ्ते के अंत में बारिश के आसार है तो राजस्थान में गर्मी अपने चरम पर है चिल्चिलाती धूप और लू के कारण हाहाकार मचा हुआ है राजस्थान के चूरू में हीट वेव और लू के कारण घर से बाहर निकलना मुश्किल हो रहा है आसमान से बरस्ती आख की वज़े से जंजीवन अस्सिव्यस है चूरू में तापमान 50 डिगरी के पार पहुँच चुका है गर्मी को देखते हुई जगा जगा चाओं के विवस्था की गई ताकि आम लोगों को गर्मी से राहत मिल सके वहीं सडकों पर भी पानी से छड़काव किया जा रहा है सडकों पर सननाटा पस रहा है सडके भट्टी की तरह तप रही है वहीं मौसम विभाग के लू और हीट वेव को लेकर जारी अलर्ट ने लोगों की बेचैनी और बढ़ा दी है मौसम विभाग के मुताबिक अगले दो-तीन दिन में और भी गर्मी बढ़ने की संभावना है फायर फायर टीम के पास 18 फायर रोबोटिक मौनिटर मौजूद है कैसे और कहां पर हो रहा इनका इस्तमाल आपको बता रहे हमारे समवदाता पुनीत शर्म फायर डिपार्टमेंट के पास एक कारगर हत्यार है यह आप देख सकते हैं जिसको की मौनिटर बोला जाता है यह तरीके का रोबोटिक मौनिटर होता है और यह इस तरीके से आग में आगे बढ़ता हुआ जाता है और इस तरीके से पानी की बोचा छोक करके आग को बुझाने का काम करता है ये काफी जियादा कारगर साबित हुआ है अगर आग बहुत जियादा एरिया में फैली हो तो इस तरीके से ये आग पर स्प्रिंकल करता है और आग को बुज़ाने का काम करता है इस वक्रोगोटिक मोनिटर है ये और ये चल करके जाता है बाकादा इसको मशीन के जरीए एक कंट्रोल के जरीए चलाया जाता है इस तरीके से मुवमेंट करता है किसी भी तरफ मूर सकता है ये और उसके बाद एक बड़े प्रेशर से लॉंग डिस्टेंस तक की ये फायर करता है इसके अलावा अगर आग बहुत ज्यादा फैली है और उस पूरे एरिया को काफी तेजी से अगर आग बुजाना है तो इस तरीके के वाटर स्प्रिंकल का स्कमाल क्या जाता है इसमें हाई रेजूलेशन कैमरे भी लगे होते हैं जिसे पता लग सके कि क्या कोई अंदर है या नहीं है और चलिए बढ़ते हैं आगे और आपको बता दे कि आप सुभह 11 बजे आप देखना ना भूले अमिश्वा का सबसे नए इंटर्विव टीविनान भारत फर्ष पार अमिश्वा एक्सक्लोजिव